प्रेम से बोलिए वृंदावन बांके बिहारी
लाल की जय।
राधा रानी की
सदा ही जय।
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण
हरे हरे। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हम लोग अध्ययन कर रहे हैं श्रीमद् भागवत गीता अध्याय 6 और श्लोक नंबर 5। भगवान हमें बार बार कह रहे हैं अपने द्वारा अपना संसार समुद्र से उद्धार करें, अपने को अधोगति में न डालें, क्योंकि यह मनुष्य आप ही तो अपना मित्र है और आप ही अपना शत्रु है। परमात्मा बार बार कह रहे हैं कि आपका उन्नति या आपका उत्थान या आपका पतन, ये सब आपके हाथों में। आप जैसा कर्म करोगे वैसा आपका उत्थान होगा, आपका पतन होगा। जैसे आप कर्म करोगे वैसे आपके साथ होगा। भगवान बार बार कह रहे हैं कि भगवान आश्वासन दे रहे हैं कि तुम यह ना समझो कि प्रारब्ध बुरा है इसलिए तुम्हारी उन्नति होगी ही नहीं। तुम्हारा उत्थान और पतन प्रारब्ध के अधीन नहीं है, तुम्हारे ही हाथ में है। भगवान हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बार बार आज से पहले क्या हुआ उस पर दोषारोपण करते हैं कि काश हमारे साथ ऐसा होता तो आज हम यहाँ पे होते, वैसा होता तो आज हम यहाँ पे होते। हम लोग पीछे की बातों को लेकर निगेटिव हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं। लेकिन भगवान करे कि ऐसा कुछ नहीं है। आज से पहले आपके साथ क्या हुआ, कितना बुरा हुआ, कितना अच्छा, उन सबको आप भूल जाओ। अब क्या करना है उस पर आप विचार करो। अब क्या करना है, इसके आगे हमें क्या करना है, हमारी क्या प्लानिंग है, कैसा हमारा कर्तव्य है, कैसा हमारा कर्म है, हमें इस पे विचार करना है। भगवान बार बार कह रहे हैं कि तुम यह ना समझो कि प्रारब्ध बुरा है इसलिए तुम्हारी उन्नति होगी ही नहीं। तुम्हारा उत्थान पतन प्रारब्ध के अधीन नहीं है, तुम्हारे ही हाथ में है। साधना करो और अपने को अवनति के गड्ढे से निकालकर उन्नति के शिखर पर ले जाओ। आप जिस भी लाइन में हो, आप पढ़ाई कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, या आप जो कुछ भी कर रहे हो, उसी में आपको साधना करना है। भगवान कह रहे हैं कि साधना करो, अपने को अवनति के गड्ढे से निकालकर उन्नति के शिखर पर ले जाओ। हम जितना कर्म करेंगे, जितना परिश्रम करेंगे, जिस जैसे हम साधना करेंगे, वैसे ही हम अवनति के गड्ढे से निकलकर उन्नति के शिखर पर जाएंगे। ये हमें परमात्मा कह रहे हैं, हमें परमात्मा आश्वासन दे रहे हैं।
लोग कहते हैं कि मैं गारंटी दे रहा हूँ, तो भगवान ये हमें गारंटी दे रहे हैं कि आज से पहले आपका जो भी समय था उसको आप छोड़िए, अभी आपको क्या करना है, अभी आप साधना कीजिए और शिखर पर जाइए। भगवान से बढ़ के तो कोई नहीं है। जब भगवान ही आपको गारंटी दे रहे हैं तो और आपको क्या चाहिए। <clears throat> भगवान कह रहे हैं कि मनुष्य को बड़ी ही सावधानी तथा तत्परता के साथ सदा सर्वदा अपने उत्थान की, अभी जिस स्थिति में है उससे ऊपर उठने की, राग द्वेष, काम क्रोध, मोह लोभ, आलस्य, प्रमाद और पापाचार का सर्वथा त्याग करके सम, दम, तितिक्षा, विवेक, वैराग आदि सद्गुणों का संग्रह करने की, विषय चिंतन छोड़कर श्रद्धा और प्रेम के साथ भगवत चिंतन करने की और भजन, ध्यान तथा सेवा, सत्संग आदि के द्वारा भगवान को प्राप्त करने की साधना करनी चाहिए। भगवान हमें <clears throat> कर्म करने की सलाह तो दे रहे हैं, लेकिन भगवान करे कि हमारा जो मेन लक्ष्य है, जो मनुष्य जीवन का जो मेन काम है वो क्या है, भगवत प्राप्ति। तो आपको सत्कर्म करके, राग द्वेष त्याग करके, मोह आलस्य त्याग करके, आलस्य प्रमाद सब कुछ त्याग करके आपको कर्म करना है। आप अपने जीवन में भी आगे बढ़िएगा और परमात्मा के मार्ग पर भी आप आगे बढ़ते जाइएगा। और भगवान कह रहे हैं कि जब तक भगवत प्राप्ति न हो जाए, भगवान कह रहे हैं कि सेवा सत्संग आदि के द्वारा भगवान को प्राप्त करने की साधना करनी चाहिए। जब तक भगवत प्राप्ति न हो जाए तब तक एक क्षण के लिए भी जरा भी पीछे हटना तथा रुकना नहीं चाहिए। भगवत कृपा के बल पर धीरता, वीरता और दृढ़ निश्चय के साथ अपने को जरा भी डिगने ना दे। उत्तरोत्तर उन्नति के पथ पर ही अग्रसर होते रहना चाहिए। हम लोग कोई भी कर्म करते हैं, हम लोग या हम लोग पढ़ाई भी करते हैं तो कुछ थोड़ा सा पढ़ाई करते हैं, फिर यार मन नहीं लग रहा, अच्छा नहीं लग रहा है, नींद आ रही है, हम लोग फ़ोन देखने लग जाते हैं, फेसबुक, यूट्यूब, इस सब में उलझ जाते हैं। भगवान करे बिल्कुल नहीं, आप जो भी कर्म कर रहे हैं उस पर दृढ़ निश्चय कीजिए। भगवान कह रहे हैं <clears throat> कि भगवत कृपा के बल पर धीरता, वीरता और दृढ़ निश्चय के साथ अपने को जरा भी डिगने ना दें। आप जो भी कर्म कर रहे हैं उसमें दृढ़ निश्चय रखिए, परमात्मा पे भरोसा रखिए, वो आपका कर्म बिल्कुल ही सफल होगा, वो आपका सत्कर्म बिल्कुल ही सफल होगा। ये भगवान कह रहे हैं। मनुष्य अपने स्वभाव और कर्मों में जितना ही अधिक सुधार कर लेता है, परमात्मा कह रहे हैं कि मनुष्य अपने स्वभाव और कर्मों में जितना अधिक सुधार कर लेता है वह उतना ही उन्नत होता जाता है। ये हमें परमात्मा गारंटी दे रहे हैं। हम कुछ भी लेने जाते हैं तो हमें वारंटी कार्ड मिलती है, ये भगवान गारंटी कार्ड दे रहे हैं।
और परमात्मा से बढ़ के दुनिया में कुछ नहीं है। और आपको क्या चाहिए? हम लोग इसकी बातें उसकी बातों में उलझे रहते हैं, लेकिन हम लोग परमात्मा की बातें नहीं सुनते। हमें परमात्मा की बातों पर ध्यान देना है और परमात्मा जो मार्ग हमें बता रहे हैं उसी मार्ग पे हमें चलना है। ठीक है? प्रेम से बोलिए राधे राधे।